हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होगे तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में जिसी के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका होने वाला जो बच्चा है वो लड़का है यह लड़की है ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों बिल्कुल भी इसकिप मत करिएगा वीडियो बहुत ज़्यादा है वीडियो पर पहले आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब क प्रेस कर देजगा आपको यहां पर प्रेग्नेंसी से रिलेटिड वीडियो मिलती रहेंगी तो वीडियो चली बात कर लेते हैं आगे यह कौन-कौन से जो लक्षण होते हैं वो लड़के के लक्षण कहलाते हैं देखे ओल्ड वाइफ जो महिला होती थी वो बोलती थी कि यह जो लक्षण जैसे कि महिला को अगर कोई महिला प्रेग्नेंट होती थी तो उसको देखकर बोल देती थी कि यह महिला लड़के को जरम देगी हैं फिर लड़की को तो इस तरह से अंदाज लगाती थी ओल्ड वाइफ लोग तो आज की वीडियो में हम यही बात करने वा लिए हैं ठीक है तो लेकिन वो बच्चा राजकुमार होगा या राजकुमारी होगी यह नहीं पता होता है बट कैसे अंदाज लगाएं कैसे पता करें जिससे कि हम अपने होने आले बच्चे के लिए बहुत सारी स्वापिंग कर सकें बहुत सारी जैसे कि बहुत सारी कि आगर आपके बाल जू है बहुत जद gayr रहे है तो ऐसा मानना जाता है कि यह लड़के का लखे सी α की अपने को दोस्तों इनिष्ट की आगए बहुत जदा मतलब डार्क हो रहे है निपल्स डार्क हो रहे है आपके आखों के नीचे काले घेरे हो रहे है ठीक है आपके गर्दिन के नीचे काले घेर हो रहे हैं मतलब डार्क हो रहा है आपकी ना भी डार्क हो रही है तो ये लक्षन कहा जाता है कि लड़के होने के टाइम पे होता है आपने एक बेबी लड़के को मतलब कंसीब किया हुआ है बट दोस्तों मैं आपकी डाउट जो है वो क्लियर कर देती हूँ दोखिए ये जो आपके अंदर काला पन होता है निपल काले होते हैं डार्क सरकल आ जाते हैं तो वो क्यों आते हैं जैसे ऐसे आपकी प्रेगनसी वड़ती है तो आपके सरीर में एक हार्मोन जो होता है मिलेन स्कीन होने का ठीक है बालों की गिरत हार्मोंस की वज़े से जो बाल होते हैं वो कमजोर होते हैं गिरते हैं लेकिन इसका लड़का या लड़की से कोई लेना देना नहीं है दोस्तो हमारा मकसद है सरफ सही जानकारी देना आप इन पे 100% बिल्कुल भी बिस्पास मत करिए सिर ही मिलते हैं नाइस्ट वीडियो में नाइस्ट आपीक बबावाई